दोस्तों स्वागत है आपका नमस्ते अंडे चैनल हम फिर आपके लिए उपस्ते थे अपडेट फॉर अलर्ट इन्यूस के दोस्तों बात कर रहे हैं मांसून अपडेट की कहा तक पहुंचा है मांसून और कब तक होगी आपको शहर में बारे तो चलिए बेन अगरे शुरू क करते हैं आज की वीडियो मिश्ता से वीडियो शुरू करने से पहले करने चाहूं है या आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और बिलाएगन दमा इससे आपको ऐसी अपडेट वर अलर्ट मिलते रहे हैं कि राइपूर से सो किलोमेटर दूर रुका मांसून आज साम तक आना संभाव दोस्तो दक्षिण पश्चिं मांसून रविवार को आधी राज तक राजधानी नहीं पहुँच पाया लेकिन शहर से करीब 80 किलोमेटर दूर राज नांद गाउं बालोद और धमतरी के हिस्से में मांसून की बारिज दर्ज की गई घने बादल राजधानी से काफी नजडीक है और इसलिए यहां नमी बढ़ गई है इसका नतिज़ा यह हुआ कि राइपूर में दोपहर का तापमान शनिवार के मुकाबले दो डिगरी और कम होकर चोती डिगरी तक पहुँच गया यह सामाने से 6 डिगरी कम है और मोसम विभाग के अन हो रही है बस्तर में चिंगर और आसपास के जो इलाके हैं कुछ घंटों में 130 मिलीमेटर पानी बरसा है कजड़ोल में 90 डबरा में 60 तथा वाडरुफ नगर में 40 मिलीमेटर बारिस रिकार्ट की गई राजधानी से करीब 100 किलोमेटर के दाइरे में कहीं जगा 30 मिलीमेटर क और मानसून के आगे चल रहे हलके बादलों की वज़़से राइपूर में रविवार को सुबह से शाम तक हलके बादल थे इसलिए धूप तेज नहीं हुई यह नहीं राइपूर और बिलासपूर के मेदानी लाकों में भी मानसून की नमी फैलने की वज़से तापमान साम पश्चिम बंगाल के 36 तक सकरी है इसके प्रभाव से नमी के कारण राइपूर संभाग में बदली बारिस किस्तितियां बनी है मानसून इसके असर से आगे बड़ेगा और राजधानी में बदली बारिस किस्तितियां बनी हुई है तो दोस्ते यह थी मानसून की ताज़ा अपडेटी आपके लिए इसी प्रकार की अपडेट वर अलर्ट न्यूस प्राफ्ट करने के लिए सब्सक्राइब करें नमस्ते इंडिया को और बिलाए गंदमाइस तक यह पस्तित होंगे अन्ने जान करे के साथ तब तक लिए दोस्तों खुश रहिए शौस्तर लिए नम अबस्ते इंदिया